अज़ मैंने छोड़ा करके मोर दिया है श्क्राइश pane मैंने यलो कलर की साड़ी और नुदो की हदसे मैं बैककडौ बनाने जा रहे हूं तो फिर्सट फाल मैंने अपनी बैड़ सीट को ले लिया है कर्टेन रोड के अंदर आप चाहें तो अपने घर की विंडो की कर्टेन रोड को भी यूज कर सकते हैं यहां पर मैं कर्टेन स्टेंड पर इसको लगा के कर रही हूं सो देट बाहर थोड़ा सा स्पेस मिल जाए मुझे आउट्डोर डेकुरिशन के लिए इस तरह के कर्टन स्टेंड थोड़ा हेल्फुल होते हैं अकसर फोटोग्राफर्स के पास भी होता है जो यह रेंट पर हमें दे सकते हैं अदरवाइस आप चाहें तो इसको ऑनलाइन अटेच करने चाहरी हो अपने इस बैक्ट्रॉप पर यह इस तरह की गेंदे की लड़ियां अकसर मंदिर के आसपास बहुत इसली मिल जाती है मैंने तो फ्लार वाले से लिया था पचाश साथ रुपए के हिसाब से यह पूरी एक लड़ी दे देते हैं तो गेंदे के फूल अब इसको आगे बनाने के लिए मैंने यहां पर लिया है हुला हुप इसको मैंने अमेजन से पर्चेस किया था इस हुला हुप को अपस में इस तरह से कनेक्ट करते चले गया और यह अभी है मेरा रिडी हो गया है इस हुला हुप के भी चारो तरफ में यहां पर मैं यूज कर रही हूं गेंदे की लड़ियां आज की डेकरिशन्स में मैं सारा ही औरिजनल फ्लार्स का यूज कर रही हूं हलाकि अगर इसको आर्टिफीसियल प्लार्स की हल्प सी अगर डेकरीट करते तो और जदा खुबसुरत लगेगा क्योंकि उसमें काफी वैबरेंट कलर और काफ आफ्टरिंग भी इसली मिल जाती है और इसको भी मैं इसी तरह से बिल्कुल कवर कर रही हूं औरिजनल फ्लार्स की हल्प से इसमें बस एक सिंपल सा नॉट लगाना है और घुमा घुमा करके इसके चारो तरफ लपेटते जाना है मेरे मेरे फ्लार्स थोड़ा सा पुराने दागा और उस धागे से मैं कनेक्ट कर रहे हूं छोटे रिंग को बड़े रिंग के साथ में एक सिंपल यहां पर मैंने Nault लगा दी है मजिनटा कलर का इधागा मैंने क्यूं लिया है विकूज मैं बैट सीट वस इन मजिनटा कलर तो उसके साथ में यह छिप जाएगा कलर दिखा ही नहीं देगा इसका इस वज़े से मैंने Magenta कलर का ही यहाँ पर धागा लिया है Now this is ready, जी नहीं बिलकुल भी नहीं क्योंकि हमें आभी करना है एक बहुत ही ज़रूरी काम और उसके लिए मैंने यहाँ पर ऐसी छोटी एक डलिया टाइप की चीज ले ली है इसको भी मैंने Magenta कलर के धागे से अटेच कर दिया है अपने बड़े वाले रिंग को इसका क्या लोजिक है यह भी आपको बस थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा बस इसको सिंपली मैंने नॉट लगा करके अटेच कर दिया है अपने बड़े वाले रिंग के साथ में कई बार गांठे लगा के इसको अच्छे से अटेच कर देना है ताकि यह निकलने न पाए नौ दिस रेडी और अब यह हमारा बिल्कुल रेडी है लगने के लिए तो इसको सिंपली मैंने इस डल्या को पकड़ा और इसको पीछे साइड में कर दिया है इसको लटका दिया है हाँ पर बट यह क्या ओ मैं गॉट यह तो रुख ही नहीं रहा है यह तो बार-बार गिर रहा है अभी क्या करना है क्या करना है ओहो यह तो रुख गया वट इस दर इजन चलिए पीछे से दिखाती हूं आपको मैंने इजलिया में वेट के लिए रख दिया है छोटी-छोटी इंते और इस धागे से चुकि यह अटैस्ट है तो इसने बैलेंसिंग का काम किया है हमारे आगे वाले सरकल को यह नीचे नहीं गिरने दे रहा है और प बड़े और छोटे सरकल एकडम हवा में लटके हुए है अभी आगे का डेकरेशन करने के लिए मैंने डबल साइडे टेप को चिपका रही हूं मैं यहां पर एक खाली कंटेनर के साथ में और इसके डबल साइडे टेप को निकाल करके यहां पर भी मैं यूज कर रही हूं औ आप चाहें तो आर्टिफिस्यल को ही आजवल यूज कर सकते हैं एंड सिम्पली अपने इस गेंदे की लड़ी को बस मैं घुमाते चाहरी हूं अपने इस कंटेनर अपने इस दब्बे के चारो तरब और इसको पूरा मैंने कवर कर दिया है फ्लार्स की हल्प से और अभी य उसको भी मैंने अटेश करने के लिए डबल साड़ी टेप का यूज किया यह एक डेकरेटी पीस रख दिया है अभी चुकि मैं डेकरेशन कर रहे हूं हल्दी फंक्शन के लिए तो मैंने बैठने के लिए यहां पर एक चौकी छोटी रखी उसके उपर अपनी यलो वाली सा के साथ में इस तरह से एक डेजाइन टाइप का बन गया है यहां पर इसी तरह से मैंने दूसरी साइट भी जो बैठने के चौकी है उसके दूसरी साइट भी एक डेजाइन टाइप का बना दिया थोड़ा सा चौकी को भी डेकरेट का दिया है तो फ्रेंट कैसा लगा आपक किसी suggestion की जरूँत हो तो आप मुझे comment box में कर सकते हैं बाइ-बाइ मिलते हैं किसी और वीडियो में कुछ और नहीं डेकरेशन आडिया के साथ तिल दिन बाइ-बाइ